स्टापलस के सीरियल अनुपमा में अनुपमा फाइनली अब में कॉम्पूटिशन में पहुंच चुकी है और वहाँ अनाकली बनकर अनुपमा ने जो डांस किया कि सब देखते ही रह गए अनुपमा को वहाँ देखने अनुपमा भी बहुँच जाता है जिसके बारे में अनुपमा को पहले नहीं पता होता अनुपमा ने अपनी गुरु मा को सभी लोगों को अपने डांस से खुश कर दिया किसी ने सपने में भी नहीं सूचा था कि अनुप मा इतना mind-blowing performance देगी लेकिन उसने अपनी गुरू मा का सर उचा रखा इतना अच्छा परफॉर्म करने पर सारी मीडिया भी वहाँ आई सबने इस important event को capture भी किया अनुप में वहाँ पहुच रिया और अपनी अनुप का ये वाला रूप अनुप को इतना अच्छा परफॉर्म करते देखकर अनुप मा ने अनुप मा ने अनुप को देखा तो वो थोड़ी nervous हो गई थी लेकिन nevertheless अनुप मा तो अनुप मा है उसनी उतना अच्छा परफॉर्मिंस दिया सब लोग उसकी तारी फीकत ने लगे डान्स हमेशा से अनुप मा के लिए बहुत ही जादा important रहा है डान्स उसका passion रहा है ये बात अलग है कि घर परिवार और responsibilities के चलते उसने अपने सपने पर कभी ध्यान नहीं दिया अनुझ भी ये बात जानता है कि अनुझ ने हर्थ जिसी को खुश रखने के कितनी कोशिश कई लेकिन आज वो अपने लिए जी रही है और ये देखकर अनुझ को भी बहुत अच्छा लग रहा है कि अनुप मा आपने सपनों को जी रही है परफॉर्मेंस की आखिर में अनुझ भी अनुप मा के पास जाता है और अनुप मा के साथ उसके कुछ ऐसे मोमेंस देखने को मिलते हैं जिन्हें देखकर गुरु मा को अच्छा नहीं लगता वो हमेशा से अनुप मा को फोकुस रखना चाहती है अनुप मा का परफॉर्मेंस देखने अनुझ तो वहां था ही लेकिन अनुझ के पीछे पीछे वहां माया भी पहुँच गई और जब माया ने देखा कि अनुझ कितनी अच्छी तरह अनुप मा के परफॉर्मेंस को इंजॉय कर रहा है तो माया से बिलकुल रहा नहीं गया परफोर्मेंस खतम होने की बस देरी थी कि माया ने वहाँ तमाशा खड़ा कर दिया और ये सब गुरु मा को बिलकुल अच्छा नहीं लगा पहले तो अनुपमा के पूरे परफोर्मेंस को च्पचाप माया देखती रही थेविपत जैसे ही वो देखने लगी कि अनुझ अनुपमा को देखकर खुश हो रहा है तो माया को जलन होने लगी और जैसे ही परफॉमेंस खतक हुई माया जाकर अनुपमा पर तूट पड़ी वो अनुपमा से दब तमीजी करने लगी अनुपमा से कहने लगी तुम ही जो करना है करो तुम ही जहां जाना है जाओ तुम घुमो फिरो उड़ो तुम ही जो करना है क करो मरो चाहे जीओ लेकिन मेरे अनुप से दूर रहो इतने हाड वर्ड सुनकर अनुपमा काप जाती है उसने माया का ये रूप कभी नहीं देखा होता लेकिन माया तो पहले सही ऐसी थी ना सारी मीडिया के सामने उसने बहुत बवाल किया गुरुमा ये सब बिल्कुल झेल पाए गुरुमा के लिए एवेंट बहुत ही जादा इंपॉर्टन था लेकिन माया के ये सब करने से पूरी नेगिटिव फब्लिसिटी होगी इस इवेंट की माया ने जो तमाशा किया है सब के सामने वो सारी मीडिया ने कैप्चर किया और ये ही सब देखने को मिलेगा इस जुड़े हर अपडेट के लिए हमारे चैनल को फॉलो करते रहें